नवस्ते बाल दोस्तों आप सभी का स्वागत है बाल दोस्तों पिछले एपिसोड में हमने एक बहुत अच्छा गीत एक उत्तम गीत का गान सुना था उसका पठन भी सुना था और उस गीत का भावार्त समझने का प्रयास किया था वह गीत था धर्ती की शान आपने इस गीत को काफी प्रसंद किया होगा आप गाते भी रहते होंगे इस गीत को अपने घर में भी इस उत्तम गीत का जो संदेश है इस गीत में जो बोध है उससे भी हम भली भाती अच्छी तरह से परिचित हुए थे आज हम इस गीत के बारे में ही बात करने वाले हैं साथ में एक अन्य गीत भी हमें सुनना है जो हमारी पाठ्थे पुस्तक में दिया गया है उस गीत सुनने के बाद हम इस इकाई का अभ्यास और इस इकाई का जो स्वाध्या है उससे भी परिचित बनने वाले हैं तो शुरू करते हैं पहले सुनते हैं हम एक नया गीत तो आप तेयार हो जाएए सुनने के लिए नदिया न पिये कभी अपना जल व्रेक्ष न खाए कभी अपना फल अपने तन से धन से मन से अपने तन से धन से मन से देश को दे दे दान रे वो सैचा इंसान रे वो सैचा इंसान रे नदिया न पिये कभी अपना जल व्रेक्ष न खाए कभी अपना फल अपने तन से धन से मन से अपने तन से धन से मन से देश को दे दे दान रे वो सैचा इंसान रे वो सैचा इंसान रे चाहे मिले सोना चांदी चाहे मिले रोटी बासी महल मिले बहु सुखकारी चाहे मिले कुटिया खाली महल मिले बहु सुखकारी चाहे मिले कुटिया खाली प्रेम और संतोष भाव से करता जो स्वीकार रे वो सैचा इंसान रे चाहे करे निंदा कोई चाहे कोई गुणगान करे फूलों से सतकार करे काटों की चिंता न करे काटों की चिंता न करे मान और अपमान दोनो जिसके लिए समान रे वो सैचा इंसान रे वो सैचा इंसान रे नदिया न पिये कभी अपना जल व्रिक्ष न खाये कभी अपना फल अपने तन से धन से मन से अपने तन से धन से मन से देश को दे दे दान रे वो सेचा इंसान रे तो बाल दोस्तो मजा आगा है ना सुनने में मजा आया आप गाओगे तो गाने में भी मजा आएगा और आपकी किताब में यह गीत दिया गया है यह भी मनुष्य की बात करता है मनुष्य का गवरव करता है और अच्छी तरह से कैसे जिया जाता है अच्छा इंसान कौन है हम इंसानियत से कैसे बरत सकते हैं हमारा वर्ताव इंसानियत से सभर कैसे हो सकता है इसके बारे में इस गीत में बढ़िया तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से बात की गई है, तो गाना सुनने में मजा आया, तो हम आगे आगे हैं, और स्क्रीन पर कुछ देखते हैं, तो देखते हैं स्क्रीन, बाल दोस्तो, यहां अभ्यास के प्रश्ण दिये गए है, इन प्रश्णों के बारे में हम निम्न लिखित प्रश्णों के उत्तर लिखिये, तो आपको इन प्रश्णों के उत्तर लिखने हैं, यहां पहला प्रश्ण इस प्रकार है, आप क्या-क्या कर सकते हैं, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा प्रश्ण है, आप क्या-क्या कर सकते हैं, आपको सोच कर जवाब देना है मैंने यहाँ आपके लिए उत्तर लिखा है मैं पढ़ता हूँ आप अच्छी तरह से सुने हम परवत पहाडों को फोड सकते हैं नदियों के मुख को भी मोड सकते हैं माटी से अम्रीत निचोड सकते हैं धरती को आकाश से जोड सकते हैं मतलब की हम बहुत तो आगे देखते हैं दूसरा सवाल इस प्रकार है विविदिक शेत्रों में मनुष्य ने क्या-क्या प्रगती की है मनुष्य की प्रगती की बारे में ये सवाल है तो हम इसे भी देखते है मनुष्य ने विविदिक शेत्रों में प्रगती की है उसने नदियों पर बंद बांधे हैं जमीन पर चलने वाले, पानी में तैरने वाले और आकाश में उड़ने वाले यान बनाए है इसी तरह उसने टेलिफोन और मुबाइल फोन जैसे प्रत्यायन के साधन भी खोज निकाले हैं कम्प्यूटर का आविशकार भी अपने आप में एक बड़ा आविशकार है तो मनुष्य की प्रगति के बारे में ये सवाल था और हमने यहां उसका उत्तर देने का प्रयास किया है उत्तर इस तरह भी हो सकता है आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं लेकिन उस उत्तर में मनुष्य की प्रगति की बात आनी चाहिए तो आप अच्छे तरीके से इस सवाल को पढ़ ले उसका उत्तर भी अच्छी तरह से जान ले और बाद में लिखे तो फिर अब आगे भी देखें दोस्तों तिसरा सवाल इस प्रकार है अन्य जीवों से मनुष्य महान कैसे है तो इसके बारे में भी देखते हैं अपनी बुद्धी के कारण मनुष्य अन्य जीवों से महान है क्योंकि मनुष्य के पास बुद्धी है मतीमान है गीत में था न, मतीमान तो मतिमान है, बुद्धिमान है मनुश और इसके कारण ही इसने इस तुरुष्टी पर आकर इतनी प्रगती की है, इतना विकास किया है चौथा सवाल जो है, चौथा जो प्रश्ण है वह इस प्रकार है बाल दोस्तों काव्य में उनलिखित प्रकृति के तत्व बताईए और उनके समानार्थी शब्द दीजिए इस प्रश्ण का उत्तर भी देखते हैं काव्य में उनलिखित प्रकृति के तत्व इस प्रकार है धर्ती, परवत, नदी, माटी, अंबर, अगनी और पवन अंबर, माने, आकाश, वह आप जानते हैं तो यह जो गीत था, जो गवरोगान था, धर्ती की शान उस गीत में इतने सारे प्रकृति के तत्व के नाम दिये गए है, जिसका मजा ही अलग है अब इन शब्दों के समानार्थी शब्दों को भी देखें धर्ती, तो धरा, धर्ती का समानार्थी शब्द कौन सा है, धरा, धरा बोलते हैं, धर्ती बोलते हैं कह सकते हैं, धरा भी कह सकते हैं, धर्ती भी कह सकते हैं परवत पहाड परवत पहाडों को कवी ने तो ऐसे ही शब्द बहुत कलात्मक तरीके से परवत पहाडों को फोर्द ऐसे लिखा है तो परवत का समानार्थी शब्द ही पहाड है एक शब्द है नदी नदी को हम सरिता भी कह सकते हैं सरीत याने नदी नदी यानी सरीता तो आपको इन सारे शब्दों को समझने हैं और उन शब्दों का विवार में उपयोग भी करना है जैसे कि हम लिखे तो एक नदी थी एक गाव में नदी थी ऐसा भी बोल सकते हैं लिख सकते हैं और एक गाव में सरीता बह रही थी ऐसे भी बोल सकते हैं लिख सकते हैं तो शब्दों का अच्छी तरह से वाक्य में प्रयोग करने से हम अच्छे भाषा बोलने वाले बन सकते हैं इसलिए हम ये शब्दों का विवहार में विन्योग करना है, उपयोग भी करना है माटी, माटी से अम्रित निचोड़ दे, याने मिट्टी से अम्रित पैदा करे माटी याने मिट्टी, कितना अच्छा शब्द है, मिट्टी और माटी गुजराती में भी माटी शब्द हम प्रयोजते हैं, गुजराती में माटी शब्द का प्रयोग करते हैं अम्र यानि आकाश, अम्र से जोड़ दे, धरती को अम्र से जोड़ दे, ऐसा आया ने कविता में, गित में आया, आकाश से जोड़ दे लेकिन कवी ने आकाश शब्द का प्रयोग नहीं किया, अंबर का किया, अंबर शब्द का प्रयोग किया हाला कि दोनों समानार्थी शब्द हैं, परन्तु कवी को प्रास, कवी को भाव जो प्रकट करना था तो इसके लिए उन्होंने अंबर शब्द का प्रयोक किया था तो ये शब्द की समरिद्ध की बात है हमारे पास ज्यादा शब्द होंगे तो हम अच्छी तरह से बोल सकेंगे अच्छी तरह से लिक सकेंगे पवन यानि वायू वायू भी बोल सकते हैं पवन भी बोल सकते हैं तो कितनी बड़ी बात है पवन का समानार्थी शब्द ही वायू है अगनी ज्वाला ज्वाला कहो या अगनी कहो दोनों समानार्थी शब्द है नैनों में ज्वाल तेरी गति में भुचाल जवाल शब्द आया था हूँ, जवाल यानि झवाला यानि अग्णी, बाल दोस्तो, हम अब्यास के प्रश्ण के बारे में चरचा कर रहे हैं, आपको इसमें भी मज़ा तो आता होगा, मैं मानता हूँ कि आपको मजा आ रहा है, भाशा शिख रहे हैं, हिंदी भाशा का प्रय कैसे किया जाता है शब्दों का प्रयोग कैसे किया जाता है ज्यादा तर जो महत्व की बात है वह है उच्चारण अच्छी तरह से उच्चारण कैसे किया जाता है शुद्ध रूप से उच्चारण सिखने की जुरूरत है तो हम कुछ शब्दों के उच्चारण के बारे में स आईए तो शब्द देखते हैं पहला शब्द है समवाद आप भी बोलिए मेरे साथ समवाद समवाद शिग्र शिग्र समवाद शिग्र तीसरा शब्द है जोहर बोलिए बोलिए मेरे साथ बोलिए दोस्तों जोहर, साथ में बोलियो समवाद, श्रीग्र, जोहर, अजनभी, अजनभी ऐसे ने, अजनभी, कुछ बच्चे ऐसे बोल रहे हैं, अजनभी, ऐसे ने, अजनभी, अजनभी, वेदान्त, वेदान्त, उच्चारंद करें, मुकदर, मुकदर, इसर, मुकदर, शागीर्द, शागीर्द, वृत्ति, वृत्ति, शागीर्द, वृत्ति, स्पष्ट, इस शब्द को स्पष्ट रुप से बोलना है, शब्द है स्पष्ट, और बोलना भी है स्पष्ट, जैसे स्पष्ट, स्पष्ट तो माल दोस्तों आपने शब्दों का अच्छी तरह से उच्चारण करने का प्रयास किया जब भी समय मिले तब इन शब्दों का उच्चारण करना उन्ची आवाज में करना और ऐसे बारी-बारी से आप उच्चारण करेंगे तो आप अच्छी तरह से स्पष्ट रुप से उच्चारण करने की कला सिख जाएंगे तो अब आगे बढ़ते हैं निम्न लिखित काव्य पंक्तियों के भावार्थ बताईए यहां हमें काव्य की जो पंक्तिया दी गई है उन पंक्तियों का अर्थ कहना है उसका भावार्थ कहना है पहली काव्य पंक्ति इस प्रकार है प्रित्वी के लाल तेरा हिम गिरी सा भाल तेरी भृकूटी में तांडव का ताल है पृत्वी के लाल तेरा हिम गिरी सा भाल तेरी भ्रिकुटी में तांडव का ताल है इस पंक्ति का जो भाव है भावार्थ है वह यह है कि मनुष्य तो पृत्वी का लाल है और पृत्वी का लाल है मानि पृत्वी का बच्चा है पृत्वी की संतान है और तेरा जो भाल है वह कैसा है हिंगिरी सा है हिमालय परवत की तरह शीत है शितल है और तेरी ब्रिकूटी में तांडव का ताल है तांडव कौन करता है बगवान शीव तांडव का ताल तांडव में ताल होता है लय होती है तांडव की तो मनुष्य तुम्हारी जो भ्रिकूटी है उसमें तांडव का ताल है तो कवी में जो बात कही है वो बहुत अच्छी तरह से कही है कि मनुष्य की शक्ति की बात यहां बहुत अच्छे तरीके से की गई है तो आगे देखते हैं, दूसरी जो कावे पंक्ति है वह इस प्रकार है, गुरु सा मती मान पवन सातु गती मान, तेरी नब से भी उँची उडान है रे, यहाँ पर भी कवी बात तो मनुष्य की ही कर रहे हैं, लेकिन यहाँ मनुष्य के जो गुण है, दूसरे गुणों के बारे में बात है, कि मनुष्य तु गुरु सा मती मान है, मती मान यानि बुद्धि मान, गुरु की जो बुद्धी होती है, हमारे जो गुरु होते हैं, हमारे जो बड़े होते हैं, उनकी बुद्धी के बारे में बात है मनुष्चत तूम भी अपने गुरु के जैसा ही बुद्धिमान है तेरी बुद्धी शक्ति कमाल की है और पवन साथ तु गतिमान है बुद्धी तो है ही साथ में तेरी जो गति है वो कैसी है पवन की तरह है तुम्हारी गति में काफी वेग है पवन के जैसा वेग है तो तू गुरु की तरह बुद्धिमान भी है पवन की तरह गतिमान भी है और तेरी जो उडान है वो कैसी है नबसे भी उची है काफी उची नबसे भी उची उडान कभी ने अतिशवक्ति से बात की है लेकिन मनुश्य की शक्ति के बारे में बात करनी थी तो कभी ऐसे ही बा प्रवरितियों में रस ले रहे हैं और अच्छी तरह से पढ़ रहे हैं इस बात का आनन्द है और फिर आगे बढ़ते हैं अब तो बच्चे अब हम स्वाध्याय के प्रश्णों की चर्चा करते हैं निन्न लिखित प्रश्णों के उत्तर दीजिये यहां हमें कुछ प्रश्णों के उत्तर लिख कर देने हैं मनुष्य क्या क्या कर सकता है मनुष्य परवतों को फोर सकता है नदियों के प्रवाह को पलट सकता है मिट्टी में से अम्रित निकाल सकता है दर्ती और आकाश को एक कर सकता है आगे बढ़ते हैं उच्चित जोड मिलाईए यहां में जोड मिलानी है तो देखते हैं किस तरह से जोड मिलानी है मनुष्य की आत्मा में क्या है स्वयम भगवान है किताब में दिया गया है अलग-अलग वाक्य दिये गए है अधे-धे दिये मनुष्य की आत्मा मे किताब में लिखा था यूग का अहवान है लेकिन सही जवाब क्या है मनुष्य की आत्मा में स्वयम भगवान है हमने कविता में भी देखा हमने गित में भी देखा तेरी आत्मा में स्वयम भगवान है तो मनुष्य की आत्मा में और सामने लिखेंगे स्वयम भगवान है मनुष्य के नयनों में ज्वाल है क्या है? ज्वाल है मनुष्य के नयनों में क्या है? ज्वाल है नयनों में ज्वाल तेरी गती में भूचाला है सामने देखा न मनुष्य की ब्रिकुटी में क्या है? तांडव का ताल है मनुष्य की ब्रिकुटी में तांडव का ताल है मनुष्य की वाणी में क्या है? यूग का आहवान है मनुष्य की वाणी में यूग का आहवान है मनुष्य की चाती में क्या है? मनुष्य की चाती में महाकाल है मनुष्य की चाती में क्या है? महाकाल है तो इस तरह से हमने अच्छे तरीके से जोड मिलाने का प्रयास किया फिर आगे बढ़ते हैं निम्न लिखित प्रश्णों के सही विकल्प के सामने निशानी करनी है तो हम करते हैं मनुष्य चाहे तो काल को भी थाम ले रोक ले जान ले मनुष्य चाहे तो काल को भी थाम ले मनुष्य चाहे तो काल को भी रोक ले मनुष्य चाहे तो काल को भी जान ले तो यहां कविता के हिसाब से हमें जवाब देना है हमें खरा करना है तो मनुष्य चाहे तो काल को भी थाम ले कविता में भी आता है चाहे तो काल को भी थाम ले ऐसा हमने पढ़ा, सुना और हमने गाया भी मनुष्य चाहे तो काल को भी थाम ले दूसरा जो वक्य है मनुष्य चाहे तो धर्ती को मनुष्य चाहे तो धर्ती को क्या कर सकता है देखते हैं फोड़ दे यूग का आहवान दे या अंबर से जोड़ दे आप सोच ले मनुष्य चाहे तो धर्ती को फोड़ दे मनुष्य चाहे तो धर्ती को युग का आवान दे मनुष्य चाहे तो धर्ती को अंबर से जोड़ दे तो आप अच्छी तरह से समझ गए है कि मनुष्य चाहे तो धर्ती को अंबर से जोड़ दे तू जो चाहे धर्ती को अंबर से जोड़ दे ऐसा हमने पढ़ा था ना याद है ना बहुत अच्छा मनुष्य चाहे तो माटी से याधा वाक्या है हमें उसमें आपूर्ति करनी है मनुष्य चाहे तो माटी से क्या कर सकता है मुख को भी मोड़ दे अमरूत निचोड़ दे दुनिया बदल दे मनुष्य चाहे तो माटी से मुख को भी मोड़ दे मनुष्य चाहे तो माटी से अमरूत निचोड़ दे और मनुष्य चाहे तो माटी से दुनिया बदल दे सही जवाब बताईए सही उत्तर, सही विकल्प मनुष्य चाहे तो माटी से अम्रित में चोड़ दे आता है न? गित में आया था तो आप जान गए है मनुष्य चाहे तो माटी से अम्रित में चोड़ दे स्वाध्या कर रहे हम यो तो अपने तरीके से करना होता है स्वाध्य, खुद ही करना है लेकिन इधर मैं आपकी मदद कर रहा हूँ वो मेरा भी करतव्य है कि मैं आपकी मदद करूँ तो आगे भी देखते हैं नीचे दिये गए शब्दों के विरुद्दार्थी शब्द देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए धर्ती, आकाश, धर्ती का विरुद्दार्थी शब्द है आकाश बराबर है न, सम्मध है न आप आकाश का विरुद्दार्थी शब्द है दर्ती दर्ती का विरुद्दार्थी शब्द है आकाश अब देखे मैंने एक वाक्य का प्रयोग भी किया है पक्षी आकाश में उड़ रहे है पक्षी आकाश में उड़ रहे है आकाश शब्द का मैंने उपयोग किया दूसरा शब्द था अम्रित माटी से अम्रित निचोड़ दे अम्रित की बात हुई थी तो अम्रित का विरुद्दार्थी शब्द है विश जहर साप का विश जान लेवा था अब समझ गये निए विश का मतलब साप का वीश कैसा था जान लेवा था वर्दान शब्द का विरुद्दार थी शब्द है शाप तो इसके बारे में भी एक वाक्य सोचते हैं सती ने दुष्ट को शाप दिया सती स्त्री थी सती स्त्री ने दुष्ट को शाप दिया सती ने दुष्ट को क्या दिया शाप दिया बाल दोस्तो अब और भी एक सवाल हमें देखना है और इस सवाल में भी भाशा की बहुत अच्छी प्रविर्ति चिपी हुई है तो देखते हैं वह भी स्क्रीन पर नीचे दिये गए शब्दों को शब्द कोश के करम में रख कर उ उस प्रकार है तुफान वर्दान, नयन, शीष, आईना, जंकार ये सारे जो शब्द हैं इंदि भाशा के शब्द हैं हम इन शब्दों से परिचित भी है लेकिन यहाँ हमें हमें जो काम करना है वह क्या है ये इन सारे शब्दों को शब्द कोश के क्रम में रखने हैं तो देख लेते हैं, शब्द कोश का सही क्रम, पहले एक शब्द आएगा आइना, आ है न, तो आइना, तो वह शब्द पहला आएगा, और बाद में जंकार, आइना, जंकार, तुफान, नयन, वरदान, और शिश, आप शब्द कोश के क्रम से अच्छी तरह से परिचित हैं, लेकिन शब्द कोश के शब्दों के बारे में, पहले कौन सा शब्दा आएगा, बाद में कौन सा आएगा, इसके बाद कौन सा शब्दा आएगा, यह सब हमें शिखना है, तो हमें क्या करना चाहिए, सतत, उसका महावरा करना चाहिए, हमें इन शब्दों को बार-बार, शब प्रवरित्ति करनी चाहिए यह आप करेंगे तो आप शब्द कुष्ट के करम को अच्छी तरह से सीख सकते हैं तो मज़ा आया ना बहुत अच्छे मालदूस्तो आज के एपिसोड में हमने धर्ति की शान जो काव्य है जो गीत है उस काव्य का आस्वात तो किया ही था लेकिन आज हमने क्या किया अभ्यास और स्वाध्या के प्रश्णों के बारे में चर्चा की है आपने सारी प्रवृतिया अच्छी तरह से करने का प्रयास किया है तो ये तो बहुत खुश होने की बात है कि आप घर पर है फिर भी अच्छे तरीके से पढ़ने का प्रयास कर रहे है अब देखते हैं आज का सवाल तो बच्चों देखते हैं आज का सवाल आज का सवाल इस प्रकार है आपके लिए मनुष्य मतिमान है वाक्य में रेखांकित शब्द का अर्थ बताईए आपके लिए विकल्प इस प्रकार है आपको इस टेलिफोन पर इस सवाल का जवाब देना है नंबर लिख ले छे तीन पाँच साथ तीन नौ नौ चार साथ शुन्य दोस्तों आज हमने धरती की शान गीत के बारे में देखा साथ में स्वाध्याय और अभ्यास के प्रश्णों की भी चर्चा की आपको मजा आया होगा फिर मिलेंगे दन्यवाद स्वाध्याद